वैसे तो हरी सब्जियां लोग सेहत बनाने के लिए खाते हैं, लेकिन इस साल ये सब्जियां लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ा रही है। इसका कारण इनके बढ़ते दामों का ग्राफ है जो नीचे नहीं आ रहा है, ऊपर ही ऊपर भाग रहा है। सब्जियों में टमाटर ने तो उत्पात मचा रखा है। शहर में इसकी कीमत सत्तर रुपये से अस्सी रुपये किलो हो गई है। वहीं दूसरी हरी सब्जियां साठ से सत्तर रुपये किलो के बीच में बिक रही है। सब्जियों के बढ़ते दामों पर जब कुछ गृहिणियों से बात की गई तो उनका कहना था कि सरकार नहीं चाहती कि लोग चैन से जिए, इसलिए वह महंगाई पर महंगाई बढ़ाकर झटके पर झटका दे रही है। थोक बाजार में अच्छी क्वालिटी का टमाटर चार हजार से पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल बिक रहा है, लेकिन खुदरा बाजार में इसका भाव सत्तर से अस्सी रुपये किलो है। प्याज की कीमत थोक बाजार में अठारह सौ से पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल है, जो खुदरा में तीस से चालीस रुपये प्रति किलो की कीमत पर बिक रहा है। आलू की कीमत में भी काफ़ी इजाफा हो चुका है। मंडी का भाव तो सिर्फ बारह सौ से बाईस सौ प्रति क्विंटल है, लेकिन खुदरा बाजार में इसकी कीमत चालीस रुपये प्रति किलो पर पहुंच गई है। बैगन की कीमत को देखें तो इसकी कीमत भी थोक बाजार में एक हज़ार से दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल है, जो हमारे आपके घर तक पहुंचने पर पचास रुपये प्रति किलो तक पहुंच जाता है। बाजार में सबसे सस्ता अभी कद्दू लौकी है, जो 500 से 800 रुपये प्रति क्विंटल के भाव पर बिक रहे हैं। खुदरा में 20 से 30 रुपये प्रति किलो के हिसाब से मिल रहा है। गोभी की कीमत 3500 से 4000 रुपये प्रति क्विंटल है, जो खुदरा में 80 रुपये प्रति किलोग्राम हो गई है। वैसे तो दीपावली के बाद सर्दी का मौसम शुरू हो जाता है, इस दौरान हरी सब्जियां भी सस्ती हो जाती है, लेकिन इस बार टमाटर सहित कोई भी हरी सब्जी सस्ती होने का नाम नहीं ले रही है। इसका कारण किसी को समझ नहीं आ रहा है। अगर थोक और खुदरा की बात करें तो रेट दो गुने हो चुके हैं। सभी मुनाफा वसूल करने के लिए लगे हैं, जिसका खामियाजा आम आदमी को भोगना पड़ रहा है। किसी का भी रेट पर नियंत्रण नहीं है।